हमारे आलू किसान भाइयों के लिए काफ़ी लोग तरह तरह की बातें करते हैं। काफ़ी लोग कहते हैं कि आलू में इस समय गिरावट है और ज़्यादा आलू गिरने वाला है तो किसान भाई फ़ायदा उठा लें। और काफ़ी लोग ये कहते हैं कि इस समय जो आलू में गिरावट है यही बनी रहेगी, इससे आगे रेट नहीं जाएगा तो किसान भाई जल्दी से आलू बेच लें अपना। मतलब लोग तरह तरह की बातें करते हैं। और हम क्या बातें करते हैं, हम इस बात को करते हैं, अगर आलू में तेज़ी आ रही है तो उसका कारण क्या है और आज जब मार्केट में गिरावट है तो इसका सही कारण क्या है, इसके बारे में हम आपको आज की वीडियो में काफ़ी कुछ बताने वाले हैं, क्योंकि सही जानकारी किसान भाइयों तक पहुंचना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। काफ़ी लोग तरह तरह की अफवाह फैलाते हैं, ये वो लोग हैं कि आज मार्केट में गिरावट है तो आपके साथ उल्टी बातें करने लग जाएंगे कि मार्केट में अब तो गिरावट ही रहेगी, कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और मार्केट में जब भी तेज़ी आएगी तो ये लोग यहाँ से गायब हो जाएंगे, ठीक है। तो इनका तो काम ये है, लेकिन हम क्या है कि हम मार्केट में गिरावट है तो भी आपके लिए कुछ ना कुछ बताने की कोशिश करते हैं कि गिरावट क्यों है और मार्केट में उछाल है तो क्यों उछाल आया है, इसके बारे में भी हम बताते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए बहुत कुछ बताने वाला हूं और इसके साथ साथ आज के कुछ भाव के बारे में बात करेंगे। हालांकि हर जगह के जब भाव भाव आज मैंने जब लिए हैं तो एक दो मंडी को छोड़ के बाकी सभी मंडियों में हल्की सी गिरावट देखी जा रही है। जो बात सच है वो आपको बिल्कुल बताई जाएगी। और सबसे पहली बात तो मैं आपको इसी बारे में बताऊंगा जो अफवाह फैलाई जा रही है कि किसान भाई आलू बेच के निकल जाएं। तो भाई सबसे पहली बात तो ये है कि जब किसान भाई आलू नहीं बेच रहे हैं तो मंडियों में इतना आलू जा कहाँ से रहा है। सबसे पहली बात तो मेरी उन लोगों से ये है। अब मैं आज आपको इस वीडियो में सबसे पहले यही बताना चाहूँगा कि मार्केट में गिरावट क्यों। तो देखिए, मैं दिल्ली आज़ादपुर मंडी चार पाँच दिन रह के आया हूँ, वहाँ पे पूरा माहौल मैंने देख लिया है। लगभग तीन दिन से लगातार मार्केट में गिरता ही आ रहा है और मार्केट क्यों गिर रहा है इसके बारे में भी हमने खुद एनालिसिस किया है। केवल आज़ादपुर मंडी और ओखला मंडी और गाजीपुर मंडी, तीनों मंडियों की मैं बात कर रहा हूँ। तो देखिए वहाँ पे क्या है। और अभी एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, आज़ादपुर मंडी में आप हरी सब्जियों के रेट लोगे तो हरी सब्जियां आसमान छू रही हैं, कोई भी सब्जी बीस रुपए किलो से नीचे नहीं है आज़ादपुर दिल्ली में, ठीक है। बड़ी मंडी है, काफ़ी वहाँ पे माल जाता है। और पानीपत की जो हरी प्याज है वो तो चालीस रुपये किलो हमारी आंखों के सामने बिक रही थी, वह काफ़ी किसान गाड़ी लेके आए थे, ठीक है। आज़ादपुर मंडी में मैंने काफ़ी कुछ देखा है, तो वो लोग हमें नहीं बताएं, यहाँ से निकल के मंडियों में जाके देखें तब पता पड़ेगी मार्केट में गिरावट क्यों है या उछाल क्यों है। तो देखिए सबसे पहली बात, आलू में गिरावट का कारण। तो देखिए आलू में गिरावट का कारण कोई भी चीज़ नहीं है। अगर आप ये मानोगे कि हरी सब्जियां, हरी सब्जियों के रेट हाई हैं, बाकी हर चीज़ के रेट बढ़िया चल रहे हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है हरी सब्जियों में भी। सबसे मुख्य कारण है इस समय गर्मी का ज़्यादा होना, और ये मई का महीना है, इस महीने में ये प्रॉब्लम आपको देखने को भी मिल जाती है। मैंने आज़ादपुर मंडी में काफ़ी आड़ती लोगों से ये कहा है कि मई के महीने में क्या यही हाल रहता है, तो काफ़ी लोगों ने इसका कोई भी सही जटी मुझे जवाब नहीं मिला मुझे आज़ादपुर मंडी से। लेकिन मैं इस चीज़ को जानता हूँ कि 2020 में आलू बिल्कुल कम था आपके कोल्डों में, मतलब बहुत कम आलू था, सत्तर अस्सी सत्तर पचहत्तर परसेंट ही आपके कोल्ड भरे थे 2020 में। उसके बावजूद भी मई के महीने में यही हाल था जो आप इस समय देख रहे हो, ठीक है। तो मई के महीने में पहली बात तो लगभग यही हाल रहता है, ठीक है, ना तो ज़्यादा तेजी होती है ना बंदा रहता है, मीडियम ही रहता है। और दूसरी बात, गर्मी है ज़्यादा। और तीसरी बात किसान भाइयों ये है कि जब मंडियों में सप्लाई हम ज़्यादा कर रहे हैं और डिमांड कम है, इस समय आलू की डिमांड में कमी है, इस वजह से आलू में भी गिरावट देखी जा रही है। क्योंकि डिमांड में तो कमी हो गई, ग्राहक तो कम निकल रहा है, लेकिन हमने गाड़ियां कहाँ कम की हैं, गाड़ियां तो हमारी काफ़ी ज़्यादा जा रही हैं। लगभग पहले अस्सी गाड़ी जा रही थी तो अब हमारी एक सौ बीस गाड़ी जा रही है, एक सौ पच्चीस गाड़ी जा रही है। तो मतलब गाड़ियों का बढ़ना और मार्केट में आलू की डिमांड कम रहना, ये दो कारण है। इसमें क्या होगा, आलू तेजी कैसे पकड़ेगा, तेजी ऐसी पकड़ेगा या तो डिमांड बढ़े या फिर गाड़ियां कम हो, ये दो ही ऑप्शन है इसके लिए। तो ये तो आप लोगों को काफ़ी कुछ इसके बारे में सोचना चाहिए, समझना चाहिए। हालांकि आप अपने बाज़ारों में जाके देखोगे, जैसे अलीगढ़ की मंडियों में या अलीगढ़ के बाज़ारों में भी देख लीजिए, आपके पास जो छोटा सा बाजार है वहीं देख लीजिए आलू की कितनी डिमांड है। पहले की अपेक्षा काफ़ी कम डिमांड है, इस वजह से ये गिरावट देखने को मिल रही है। काफ़ी किसान भाइयों को घबराने की कोई इसमें ऐसी बात नहीं है, ये तो चलता रहता है, मार्केट बढ़ता है घटता है, ये चलता है। और एक और बात जो हमें सबसे ज़्यादा डरा रही है, देखिए जब भी मार्केट लगभग 600-700 रुपये के आसपास पहुंच जाता है और उसके बाद दोबारा मार्केट साढ़े पाँच सौ पे आ जाता है, तो हमें लगता है कि हम बहुत बड़े घाटे में चल रहे हैं, जबकि मार्केट वहीं से गया था तो वहीं आया है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ चांस फिर बनेंगे तो फिर पहुंच जाएगा, लेकिन इस माहौल में हमको हर रेट में आलू बेचते हुए निकलते रहना चाहिए। जैसे कि जिन लोगों ने साढ़े पाँच सौ से स्टार्ट किया, उन्होंने बेचते बेचते उन्होंने मेरे हिसाब से छः सौ सवा छः सौ तक के भी रेट लिए होंगे कुछ लोगों ने। अब दोबारा से मार्केट फिर पाँच साढ़े पाँच सौ रुपये पे आ गया, तो देखिए उन्होंने दो बार रेट ले लिए, एक साढ़े पाँच सौ का ले लिया, एक छः सौ का ले लिया, तो बीच में उनका आलू पाँच सौ सत्तर अस्सी नब्बे रुपये तक मतलब बिक गया, ये आप मान सकते हो। तो इस वजह से इसके बाद भी और ऊपर जाता तो और हम बेचते। तो मेरी तो सबसे पहले आपसे यही है कि आलू को हर भाव में आप बेचिए, मार्केट में कुछ भी हो जाए, मार्केट बढ़े या घटे हमें कोई फर्क नहीं बैठेगा, एवरेज हमारा सही निकल के आएगा। पहली बात तो ये है। अब दूसरी बात मार्केट के बारे में मैंने बता दी, ये केवल गर्मी और ये सब कारण बनना है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है इसमें मार्केट में कि बहुत बड़ा दबाव है, ठीक है। और आलू में तेजी से निकासी हो रही है। इस बार अगर व्यापारी आपका आलू खरीद रहे हैं तो वो तुरंत ही एक दो दिन में ही आलू को मंडी भेज रहे हैं। ऐसा नहीं कर रहे हैं व्यापारी लोग भी कि आपका आलू रख लिया और फिर बाद में बेच रहे हैं, ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसान वाली चीज़ हो चुकी है, इस वजह से वो ऐसे आलू को नहीं रख रहे हैं। अब मैं बात करता हूँ कुछ आलू के भाव के बारे में। तो देखिए आज अगर मैं बात करूंगा सबसे पहले बाराबंकी के राजेंद्र वन आलू के बारे में, तो बाराबंकी में लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास कोल्ड के सौदे हो रहे हैं। गड्ढा आलू वहाँ बिकता है और एक से पच्चीस रुपये उन्हें भाड़ा भी देना होता है, इसी में भाड़ा भी इसमें जुड़ा हुआ है। बाराबंकी का ये आज मैं आप, आपको भाव बता रहा हूँ। और ये आलू लगभग पाँच छः दिन पहले इसका सवा पाँच सौ रुपये तक भी बिक रहा था। लगभग दस बीस चालीस पचास रुपये तक की गिरावट देखी जा रही है हर जगह पे, केवल बाराबंकी में नहीं हर जगह पे। अब मैं बात करता हूँ बिहार की। बिहार में जो सी चालीस आलू है वो बिका है ग्यारह सौ से लेकर साढ़े ग्यारह सौ रुपये डंप का बढ़िया क्वालिटी आलू, छट्टा क्वालिटी। और सिंदूरी आलू बिका है ग्यारह सौ रुपये, साढ़े ग्यारह सौ रुपये बढ़िया क्वालिटी, ठीक है। अब बात करता हूँ किसान भाइयों पानीपत मंडी की। पानीपत मंडी में आज हल्की सी थोड़ी तेजी का माहौल बना हुआ है, बीस रुपये की तेजी है।
और आठ गाड़ी वहाँ पहुँची है, एक गाड़ी बैलेंस है कल की। चिप्सोन आलू बिका है छह सौ से लेकर सात सौ रुपये पैकेट और कल ये बिका था छह सौ से लेकर छह सौ अस्सी रुपये पैकेट, बीस रुपये की यहाँ तेजी है। सैंतीस सत्तानवे आलू में कोई भी तेजी नहीं, सेम रेट चल रहा है, सैंतीस सत्तानवे चल रहा है साढ़े चार सौ से लेकर पाँच सौ सत्तर रुपये पैकेट और पुखराज आलू चल रहा है चार सौ से लेकर साढ़े चार सौ, चार सौ अस्सी रुपये पैकेट पचास किलो की तौल में। अब बात करता हूँ किसान भाइयों में पुणे मंडी की। तो पुणे मंडी में आज यूपी का आलू बिका है दस से लेकर बारह रुपये किलो और वीआईपी आलू बिका साढ़े बारह रुपये किलो और एक्स्ट्रा वीआईपी है तो वो तेरह बिका, लेकिन तेरह वाले आलू काफ़ी कम बिके हैं पुणे मंडी में। इंदौर की बात करूँ जो चिप्स वाला बेफर पास बढ़िया क्वालिटी का आलू है वो पंद्रह से लेकर अठारह रुपये किलो बिका है। और अब बात करता हूँ मुंबई की। मुंबई में आज इक्यावन बावन गाड़ी है तो यूपी का लगभग जो दस बारह गाड़ी पहुंचा वो बिका दस से लेकर साढ़े बारह रुपये किलो और इंदौर का बिका तेरह से लेकर पंद्रह रुपये किलो। अब बात करते हैं नासिक मंडी की। तेईस गाड़ी पहुंची है, ग्यारह से लेकर तेरह रुपये किलो यहाँ बिका है। नासिक मंडी में गाड़ी ज़्यादा पहुंचने के बावजूद भी सही आलू यहाँ बिका है। अब किसान भाइयों मैं बात कर लेता हूँ जयपुर मंडी की। जयपुर मंडी में लगभग आज पैंतालीस छियालीस गाड़ी हैं, सात रुपये किलो से लेकर साढ़े दस रुपये किलो यहाँ बिक रहा है। एक्स्ट्रा वीआईपी क्वालिटी का है तो ग्यारह बिक रहा है, नहीं साढ़े दस ही यहाँ पर बिक रहा है। अब बात करता हूँ मैं मैसूर मंडी की। मैसूर मंडी में कर्नाटक की मैसूर मंडी में यूपी की आज चार गाड़ी पहुंची, आगरा की चौदह से लेकर सोलह सौ रुपये यहाँ पे कुंटल बिका है। और कर्नाटक की बेंगलोर मंडी की बात करें तो यूपी की पैंतीस गाड़ी हैं, छः सौ से लेकर साढ़े सात सौ रुपये पैकेट यहाँ बिका है। और कोलार के ये दस हज़ार पैकेट लगभग यहाँ पहुंचे हैं, जो कि छः सौ से लेकर नौ सौ रुपये पैकेट यहाँ बिका है। कल ये आलू आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये था, आज नौ सौ रुपये है कोलार का। और कोलार का आलू जल्दी यहाँ पे खत्म होने की उम्मीद बताई जा रही है। अब चेन्नई मंडी की बात करते हैं, पंद्रह से लेकर सत्रह रुपये किलो बिका है यूपी का आलू और कोलार का बिका है छः सौ से लेकर आठ सौ रुपये चालीस किलो की तौल में। अब किसान भाइयों दिल्ली के माहौल की बात कर लेता हूँ। दिल्ली में एक से अठारह गाड़ी हैं और मैं दिल्ली की खबर आपको अपने फेसबुक ग्रुप पर पहले ही डाल रहा हूँ। डेली आपको रिपोर्ट मिल जाती है छः से सात बजे के बीच में, आपको टोटल पता पड़ जाती है कल कितना बैलेंस था और कितनी गाड़ी टोटल आज आई। इस रिपोर्ट को देखने के लिए हमारे Facebook group Real Farmer Education channel नाम से है, उसमें फेसबुक ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, आपको दिल्ली की खबर सबसे पहले मिलती रहेगी, सटीक जानकारी पूरा डिटेल डालता हूं मैं उसमें आपके लिए और डेली डाला करूंगा, ठीक है। अब दिल्ली की आज एक सौ अठारह गाड़ी है, छत्तीस गाड़ी बैलेंस है कल की और सैंतीस सत्तानवे पाँच सौ से लेकर पाँच सौ सत्तर अस्सी रुपये बिका है वीआईपी क्वालिटी का। और चिप्सोना बिका है छः सौ से लेकर साढ़े छः सौ रुपये अलीगढ़ वाला और संभल वाला बिका है साढ़े छः सौ से लेकर सात सौ रुपये बढ़िया क्वालिटी का। और सूर्य आलू बिका है किसान भाइयों साढ़े छः सौ से लेकर सात सौ रुपये तुम्हारे अलीगढ़ का, सवा सात सौ तक भी बिका है। और चड़ौसी वाला बिका किसान भाई सात सौ से लेकर साढ़े आठ सौ रुपये पैकेट यहाँ पर बिका है। अब अलीगढ़ की बात कर लेते हैं। अलीगढ़ में हाईब्रिड आलू बिका चार सौ से लेकर साढ़े चार सौ, चार सौ अस्सी नब्बे रुपये और सैंतीस सत्तानवे बिका है पाँच सौ से लेकर साढ़े पाँच सौ रुपये अलीगढ़ में बढ़िया क्वालिटी का आलू। चिप्सोना बिका है छः सौ से लेकर सवा छः सौ रुपये और सूर्या बिका है सात सौ से लेकर सवा सात सौ रुपये पैकेट। तो ये तो रहे आज के आलू के भाव। और आपके लिए एक इंटरेस्टिंग बात और मैं बताऊंगा कल वीडियो में, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी होने वाली है। और किसान भाइयों को कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। काफ़ी लोग हमने देखे हैं तरह तरह की बातें करते हैं, ऐसी हमारे सामने ऐसी ऐसी खबरें आती हैं, ऐसी ऐसी जानकारी आती हैं, उन जानकारियों को अगर हम पूरी तरह ध्यान दे दें तो हम वीडियो नहीं बना पाएंगे और आपके लिए इतना फ़ायदा नहीं पहुंचा पाएंगे। काफ़ी ज़्यादा अफवाह फैलाते हैं, डराने वाले लोग हैं वो, इनकी बातों में आपको नहीं आना है। लेकिन अपने आलू को हम धीरे धीरे बेचते रहेंगे, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा भी नहीं करना है कि पूरा बेच के निकल जाना है। काफ़ी लोग निकलना निकलने दो, इसमें कोई नहीं रोकने वाला आपके लिए। लेकिन हमारा सीधा फंडा यही है कि आपका आलू हर महीने में बिकवाएंगे और आपका जब एवरेज निकल के आएगा तब देखना आप, बहुत बढ़िया एवरेज निकल के आएगा, ठीक है। देखिए, ज़्यादा हम घबराहट में क्या करते हैं, अभी क्या है लोगों के अंदर घबराहट फैलाई जा रही है, जिसकी वजह से वो अपना आलू आप तेज़ी से निकाल देंगे जून मई के महीने में। उसके बाद क्या होगा, जैसे हम तेज़ी से आलू निकालेंगे तो मंडियों में इतना तेज़ी से गिरावट आ जाएगी कि उसे उठने में फिर ये लगभग एक महीना लग जाए, दो महीना लग जाए, पंद्रह दिन लग जाए, इसकी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन हम इस चीज़ को नहीं चाहते हैं कि किसान एक साथ तेज़ी से आलू निकाल दें और एक साथ मंडियों में गिरावट हो जाए, जिससे उनको बहुत बड़ा लॉस उनको तो होगा होगा, लेकिन और किसानों को जो आलू रखा है उनको भी होगा। लेकिन काफ़ी लोगों की जो साजिश है वो नाकाम ही रहेंगी जब तक यूट्यूब चैनल पर कुछ अच्छे लोग काम करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं विकास गौड़, नमस्कार जी।